दोस्तों, रावण ने मरते मरते स्त्रियों के बारे में ये तीन घिनौनी बातें बताई थी, जो आज सच हो गई हैं। कड़वी हैं पर सच है। स्त्रियों के बारे में रावण ने जो जो कहा, उसे आप देख सकते हैं। दोस्तों, आप सभी लोगों ने रामायण की कहानी तो सुनी ही होगी। आपको बता दें, धार्मिक शास्त्रों के अनुसार रावण एक ऐसा शख्स था जिसने सीता माता का हरण करके न सिर्फ़ उसने गलती की थी, बल्कि भगवान श्री राम जी से दुश्मनी भी ले ली थी। देखा जाए तो पूरी दुनिया रावण को एक बुरा इंसान समझती है और एक बुरे इंसान के रूप में याद करती है। परंतु क्या आप जानते हैं कि रावण भगवान राम जी से भी ज़्यादा ज्ञानी था? लेकिन हाँ, ये बात अलग है कि उसने सीता माता का हरण करके खुद ही अपनी ज़िंदगी समाप्त करने का निमंत्रण दे दिया था। रावण ने भले ही सीता माता का हरण ज़रूर किया था, परंतु इसमें कोई शक करने वाली बात नहीं है कि रावण की सहन शक्ति के कारण से ही सीता जी की मर्यादा बची हुई थी। जब रावण ने माता सीता जी का हरण किया था तो उसके पश्चात रावण ने कभी भी सीता जी के साथ गलत व्यवहार करने की कोशिश नहीं की थी। वैसे हम यहाँ पर रावण को अच्छा नहीं कह रहे, बल्कि हम आपको इस बात को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि केवल इंसान की एक गलती उसकी ज़िंदगी को बर्बाद कर सकती है, जैसे कि रावण के साथ हुआ था। रावण की एक छोटी सी गलती की वजह से उसको अपने प्राण गंवाने पड़े थे, परंतु आखिरी समय में रावण ने अपने प्राण त्यागने से पहले स्त्रियों के बारे में कुछ ऐसी बातें बताई थी जो आज सत्य साबित हो रही हैं, जिसे जानकर आप भी कहेंगे ये बातें बिल्कुल सत्य हैं। स्त्रियों के बारे में जो जो रावण ने कहा था उसे आप भी जान लीजिए। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, नंबर वन, रावण ने अपने प्राण त्यागने से पहले पहली बात यह बताई थी कि स्त्रियाँ एक दूसरे की बुराई करती हैं। अगर स्त्रियों को कोई भी गोपनीय बात का पता चल जाए तो ये उसे पचा नहीं पाती और उस बात को सभी जगह आग की तरह फैला देती हैं। इसी वजह से कभी भी स्त्री को अपनी गुप्त बातें नहीं बतानी चाहिए। अगर ऐसा किया जाए तो स्त्रियाँ हमारे विनाश का कारण बन सकती हैं और ये बात कुछ हद तक सत्य साबित हुई है। दोस्तों, नंबर टू, रावण ने अपने प्राण त्यागने से पहले दूसरी बात यह बताई थी कि स्त्रियाँ बहुत ज़्यादा ही मतलबी होती हैं और ये अपना मतलब निकालने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है, फिर चाहे किसी को धोखा भी देना पड़े या किसी को अपनाना पड़े। बहुत से लोग ऐसे हैं जो रावण की इन बातों का समर्थन करते हैं और बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो रावण की इन बातों को बिल्कुल झूठ समझते हैं।
अब आप इस बात का फैसला कर सकते हैं कि स्त्रियों के बारे में बताई गई ये बातें किस हद तक सच हैं और किस हद तक झूठ हैं। दोस्तों, नंबर थ्री, रावण ने अपने प्राण त्यागने से पहले स्त्रियों के बारे में तीसरी बात यह बताई थी कि स्त्रियाँ अपनी किसी भी बात से बहुत ही शीघ्र पलट जाती हैं और वो कभी भी सत्य नहीं बोलती। इसी वजह से स्त्रियों के ऊपर काफी सोच विचार करके ही भरोसा करना चाहिए। स्त्रियाँ इधर की बात उधर अधिक करती हैं। इस तरह से स्त्रियाँ लोगों के बीच वाद विवाद भी करवा सकती हैं, जिससे कोर्ट कचहरी हो सकता है। आप खुद ही अपने दैनिक जीवन में इस बात का अनुमान लगा सकते हैं कि रावण द्वारा कही गई ये बात सत्य है या असत्य। दोस्तों, जानकारी पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है और कमेंट बॉक्स में बताएँ, रावण ने महिलाओं के बारे में सत्य कहा या असत्य।